लैटिन अमरीकी देश अर्जेंटीना में 2022 से 23 सीजन के मुकाबले 2023 से 24 के वर्तमान सीजन के दौरान सोयाबीन के उत्पादन में करीब 150 प्रतिशत की शानदार बढ़ोतरी होने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि वहां अधिकांश प्रमुख उत्पादक इलाकों में सही समय पर काफी अच्छी वर्षा हुई और बिजाई से लेकर अभी तक मौसम फसल के लिए पूरी तरह अनुकूल बना हुआ है। अमरीकी कृषि विभाग उसडा की विदेश कृषि सेवा फास ने चालू वर्ष के दौरान अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन उछलकर 505 लाख टन के शीर्ष स्तर पर पहुंच जाने का अनुमान लगाया है, जो 2023 के अनुमानित उत्पादन 205 लाख टन से काफी अधिक है। मालूम हो कि पिछले साल अर्जेंटीना में भयंकर सूखा पड़ने से न केवल सोयाबीन की बिजाई घट गई थी बल्कि इसकी उपज दर में भी भारी गिरावट आ गई थी। इसके फलस्वरूप वहां से सोयाबीन तथा इसके मूल्य संवर्धित उत्पादों का निर्यात भी कमजोर रहा। फास के अनुसार 2022 से 23 सीजन के दौरान अर्जेंटीना में केवल 260 लाख टन सोयाबीन की क्रशिंग होने का अनुमान है। इसके मुकाबले 2023 से 24 सीजन के दौरान सोयाबीन की कुल क्रशिंग बढ़कर 400 लाख टन तक पहुंच जाने की उम्मीद है। उल्लेखनीय है कि अर्जेंटीना दुनिया में सोयाबीन का तीसरा सबसे प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देश है, जबकि वह परंपरागत रूप से सोयाबीन तेल एवं सोयामील का सबसे बड़ा निर्यातक देश रहा है। यदि फास का अनुमान सही साबित होता है तो इस बार अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन 2018 से 19 सीजन के बाद सबसे ज्यादा होगा। ज्ञात हो कि 2018 से 19 के सीजन में अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन उछलकर पाँच लाख टन के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा था। फास के अनुसार पिछले दो तीन साल से अर्जेंटीना में मौसम खराब चल रहा था और वर्ष 2022 से 23 में वहां गत 60 वर्षों का सबसे भयंकर सूखा पड़ा था। इस बार अब अल नीनो का प्रभाव समाप्त हो गया और मौसम पूरी तरह फसल के अनुकूल देखा जा रहा है। सोयाबीन का बिजाई क्षेत्र भी बढ़कर एक सौ बहत्तर लाख हेक्टेयर पर पहुंच गया, जबकि इसकी उपज दर में सुधार आने के आसार हैं। Bureau report, Market Times TV.